याद कर लेते हैं कि हमारा ये कार्यक्रम और आगे का भविष्य सुखमय हो। तो भगवान गणपति को याद करते हुए इस परिज्ञान एजुकेशन सोसाइटी के चेयरपर्सन श्रीमान डॉक्टर अभय सिंह जी राजपुरोहित अपना आसन ग्रहण करें। निदेशक श्रीमान हरीश जी बाना साहब और प्रबंधक इंजीनियर अजीत जी जानी। सर्वप्रथम कार्यक्रम का शुभारंभ शैक्षणिक संस्थान में जो सरस्वती है, माँ शारदे हमारे विद्या की देवी, उसके दीप प्रज्वलन और चरणों में कमल पुष्प अर्पित करके होता है। तो इस कार्यक्रम का औपचारिक आरंभ मैं परिज्ञान एजुकेशन सोसाइटी के चेयरमैन डॉक्टर अभय सिंह राजपुरोहित, निदेशक श्री हरीश बाना और प्रबंधक श्री अजीत जानी से निवेदन करूंगा कि माँ सरस्वती की प्रतिमा के आगे दीप प्रज्वलित कर और पुष्प अर्पित कर इस कार्यक्रम का शुभारंभ करें। श्री राजपुरोहित जी, बाना जी और जानी जी। माँ सरस्वती को दीप प्रज्वलित और पुष्प अर्पित के पश्चात, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि परिज्ञान एजुकेशन सोसाइटी के बैनर तले Parigyaan Classes, जो कि विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करवाती है, उसको स्थापित हुए छः वर्ष पूर्ण हो चुके हैं और स्थापना दिवस की दृष्टि से यह हमारा सातवां स्थापना दिवस है। और सौभाग्य की बात है कि प्रथम स्थापना दिवस से लेकर सातवें स्थापना दिवस तक मुख्य एंकर की भूमिका हरीश जी ने मुझे दी है। इसके लिए मैं आप सभी का आभारी हूँ।
आज इस कार्यक्रम में श्रीमान बाना जी के पधारे हुए चाचा श्री, उनके मित्र, रिश्तेदार, मेरे अजीज फैकल्टीगण साथी जो कि राजस्थान में अपने अपने विषय विशेषज्ञता से डंका बजवाते हैं, माने जाते हैं। आज से छः वर्ष पूर्व, यानी छः वर्ष पूर्ण हो चुके हैं और सातवां स्थापना दिवस इस परिज्ञान एजुकेशन सोसाइटी के Parigyaan Classes का शुभारंभ हुआ था। और जो बीज हरीश जी, अभय सिंह जी और अजीत जी ने बोया वो वटवृक्ष बन चुका है। ये जो व्यवसाय कोई भी होता है उसके संबंध में एक कथन है कि व्यवसाय जोखिमों का खेल है जिसे प्रत्येक व्यक्ति नहीं खेल सकता। अंग्रेजी में ये सेंटेंस था पीटर एफ ड्रकर का कि business is a game of risk which everybody can not play it. तो व्यवसाय उसी को कहते हैं जिसमें निरंतर उतार चढ़ाव आते रहते हो। और कोरोना और इसके मद्देनज़र कई उतार चढ़ाव हमारी इस एजुकेशन इंडस्ट्री में भी आए, जब ऑफलाइन को थोड़ा सा बीट किया ऑनलाइन ने, लेकिन ये उतार चढ़ाव चलते रहते हैं और इसमें वापस ऑफलाइन का भी महत्व बढ़ना निश्चित है, क्योंकि ऑनलाइन में वो चीज़ें संभव नहीं है जो ऑफलाइन में है। और मैं तो कम से कम इस चीज़ का पक्षधर हूँ कि आपका व्यक्तिगत अटेंशन टीचर क्लास में खड़ा है, उसमें जो हो सकता है वो ऑनलाइन में उसको भी अपना मटेरियल सॉर्ट करना पड़ता है। और टीचर जब पढ़ाता है और सामने क्लास नहीं होती है और रिकॉर्डेड क्लास होती है तो उसको रिकॉर्ड करना बड़ा भारी है कि साहब कोई स्टूडेंट नहीं है, आप पढ़ाते जा रहे हो, तो ये बड़ा एक टफ है। तो उस रूप में थोड़े बहुत उतार चढ़ाव केवल हमारी क्लासेस नहीं बल्कि पूरे एजुकेशन इंडस्ट्री में है और जल्दी ही हम इससे उभरने वाले हैं और काफ़ी कुछ उभर चुके हैं हम लोग। आज Parigyaan Classes के नाम से हम ये कह सकते हैं कि हजारों विद्यार्थी चयनित होकर राजस्थान के विभिन्न विभागों में अपने अपने पदों पर कर्तव्य निष्ठा से अपना कार्य करते हुए परचम लहरा रहे हैं और इसके लिए श्रेय उन विद्यार्थियों की मेहनत को भी है, उनके अभिभावक गणों के Parigyaan Classes की तरफ व्यक्त किए गए विश्वास को भी है और हमारे प्रबंधन और हमारी फैकल्टी गण की मेहनत, ये सभी एक टीम वर्क और संयुक्त प्रयासों से ये सब कुछ संभव हो पाता है। मैं सदैव जब डेमो होते हैं तो ये कहता हूँ कि भाई कई क्लासेस वाले ये कहते हैं कि हमने 40 सिलेक्शन दिए, हमने 80 दिए, हमने 200 दिए। मैं सदैव ये कहता हूँ कि सिलेक्शन को या परिणाम को परिणित करने का जो मादा है वो विद्यार्थियों में है। हम टीचरगण या फैकल्टीगण जो होते हैं अच्छा पढ़ाते हैं, जिनमें उस परिणाम को परिलक्षित करने की शक्ति होती है वो परिणाम दे देते हैं, जिनमें नहीं होती वो पीछे रह जाते हैं, आगे और प्रयास करते हैं। तो सबसे बड़ा रोल तो विद्यार्थियों का ही है जो मेहनत करते हैं और मेहनत में ही विश्वास करना चाहिए।
हमें अन्य किसी चीज़ों पर विश्वास नहीं करना चाहिए कि हम कैसे शॉर्टकट में सफलता प्राप्त कर सकते हैं। सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं होता, ये हम सभी जानते हैं। इसलिए कड़ी मेहनत के अलावा कोई विकल्प नहीं होता कि हम अपने लक्ष्यों को कैसे भेदन करें। आज बहुत ही प्रतियोगी, बहुत ही टफ कंपटीशन का समय है, जब एक एक नंबर नहीं, पॉइंट टू फाइव मार्क्स पर मेरिट पर पच्चीस पच्चीस लोग खड़े होते हैं और उनमें सारी व्यवस्थाओं के मद्देनज़र पछाड़ कर अपनी सीट को एक हासिल करना बड़ा कठिन है। 2003 में जब हम आरएएस का प्रिपरेशन कर रहे थे, मेरे साथ जो है अपने पारिक साहब, जो कि अभी जोधपुर के एआरटीओ भी रहे थे, तो वो पारिक साहब साथ में थे और मैंने कहा कि कैसी चल रही है तैयारी, कि सर बढ़िया, आप मुझे बता सकते हैं कि आरएएस प्रॉपर की कितनी पोस्टें हैं, पूरी नहीं, आरएएस प्रॉपर जो आरएएस बनेंगे। तो चूंकि मैं भी देखता था विज्ञप्ति और काफ़ी चीज़ों को याद रखता था, मैंने कहा 25 पोस्टें हैं। उन्होंने कहा नहीं सर चॉइस है। तो मैंने कहा नेमीचंद जी आपकी मेमोरी को मैं बहुत मानता हूं कि अच्छी है, उस समय वो ऐसा ही थे, लेकिन इस बार आप हार जाएंगे कि पोस्टें चॉइस नहीं 25 है। बोले सर इतना तो मुझे भी ध्यान है कि आपकी मेमोरी काफ़ी शार्प है, लेकिन एक पोस्ट नेमीचंद पारिक की है, उसको भूल जाइए। ये नेमीचंद जी ने मुझे कहा था। तब मैंने कहा ये बात आपकी अलग है कि एक पोस्ट आपने अपनी रिजर्व कर ली, उसके बाद चॉइस बचती है, तो आपके डिटर्मिनेशन को मैं सलाम करता हूँ। और इंटरव्यू कॉल हुआ नेमीचंद जी का, इंटरव्यू के बाद वो फाइनली सेलेक्ट हुए, डीटीओ बने, डायरेक्ट ट्रांसपोर्ट ऑफिसर, और बाद में अभी एआरटीओ है और जल्दी ही उनका आरटीओ में जो प्रमोशन है वो ड्यू है, होने वाला है। तो जो मैंने उनकी डिटर्मिनेशन, जो उनका जुनून, जो उनका एक तरीके से प्रण निश्चय देखा कि एक पोस्ट तो नेमीचंद पारिक की है और वो उन्होंने निकाल के दिखाई। बस इसी जद्दोजहद से हम भी अगर, इसी जुनून से अगर विद्यार्थियों को अभिप्रेरित कर दें और वो ये अभिप्रेरित होकर प्रण ले लें, तो हमको ये कोई फायदा नहीं, मतलब ये कोई मतलब नहीं है कि 8 लाख फॉर्म भरे गए हैं, पोस्टें 800 ही है। हमें तो सिर्फ कितना चाहिए, एक उसी लक्ष्य को लेकर हम पढ़ाते हैं, मोटिवेट करते हैं अपने स्टूडेंट को। और हमारे यहाँ पर पढ़ाने वाले जो विषय विशेषज्ञ है वो एक से बढ़कर एक है। उनके तर्कस में बहुत सारे सफलताओं को प्राप्त करने के तरीके, वो कहते हैं कि उस रूपी तीर है, अनुभव रूपी अभय सिंह जी है। मैं भी यदा कदा मार्गदर्शन करता रहता हूँ जैसा मेरा सामर्थ्य है। हरीश जी अपने पूरे जील के साथ, अपने उत्साह के साथ पढ़ाते हैं। युवा साथी कैलाश जी वगैरह अभी हमारे राजस्थान के जाने माने अपने अपने सब्जेक्ट्स के सितारे हैं। तो इन सभी की टीम से हम पढ़ा रहे हैं, रिजल्ट प्रोड्यूस कर रहे हैं, आगे भी करते रहेंगे। तो इन सारी चीज़ों के बाद सर्वप्रथम इस कार्यक्रम में मैं निदेशक हरीश जी बाना को आमंत्रित करूंगा कि इस सप्तम स्थापना दिवस और 6 वर्ष पूर्ण के संदर्भ में दो शब्द हमें कहकर अनुग्रहित करावें। श्री हरीश जी बाना।
माँ सरस्वती, माँ भगवती के चरणों में वंदन। परिज्ञान एजुकेशन सोसाइटी में पधारे हुए मेरे जितने भी तमाम शिक्षकगण, साथ ही साथ मेरे यहाँ इसी मंच, इसी परिसर में विराजमान परिवार से पधारे हुए मेरे चाचा श्री, बड़े भाई साहब, साथ ही साथ में मित्रगण और जितने भी तमाम जितने भी शिक्षकगण और जिन की बदौलत जो ये छः वर्ष का जो सफ़र था, उतार और चढ़ाव वाला जो भी था, इस सफ़र को तय करने के लिए मेरे भुजारूपी दो साथी डॉक्टर अभय सिंह राजपुरोहित सर और इंजीनियर अजीत जानी सर, उन सभी को मैं एक बार यहाँ इस मंच के माध्यम से सादर नमस्कार, सादर वंदन, सादर प्रणाम करता हूँ। वैसे ये जो आज हम सप्तम स्थापना दिवस मनाने जा रहे हैं, इसका बीजारोपण आज से ठीक छः वर्ष पहले पंद्रह जनवरी 2017 को इन्हीं आप जितने भी तमाम भाई प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से भाई जुड़े हुए लोगों की शुभकामनाओं से, आप लोगों के शुभ आशीर्वाद से ये बीजारोपण किया और आपकी शुभकामना, आपके शुभ आशीर्वाद से छः वर्ष पूर्ण कर आज हम सभी एक सप्तम भाई स्थापना दिवस मनाने जा रहे हैं। इसके लिए आपका बहुत बहुत साधुवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं ईश्वर से कामना करता हूँ आपका ये स्नेह, आपका ये सहयोग, आपकी शुभकामनाएं, आपका शुभ आशीर्वाद सदैव सदैव मेरे और मेरी पूरी संस्था और पूरी टीम पर बनी रहे, ऐसी मैं ईश्वर से बारंबार कामना करता हूँ। वैसे विधिवत रूप से किसी भी कार्यक्रम की शुरुआत सरस्वती पूजन से होती है। उसके बाद फिलहाल जो दौर चल रहा है, एक एज कैसे तो छः वर्ष पूर्ण हो चुके हैं, हम सातवां बर्थडे भी मना रहे हैं। तो मेरे साथी जितने भी हैं उन सबकी सबसे पहले इच्छा है, बातचीत बहुत, परिचर्चा बहुत लंबी भाई बातें भी हम करेंगे। इस मंच के माध्यम से मैं मेरे विचार बताऊंगा इन छः वर्षों में हम लोगों ने किस प्रकार संघर्ष करके इन आज सातवें पायदान तक पहुँचे हैं, आप लोगों को कितना स्नेह रहा, कितना सहयोग रहा, उसको लेकर लंबी चौड़ी परिचर्चा भी करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं चाहता हूँ एक बार ये सप्तम स्थापना दिवस के उपलक्ष्य पर जो केक काटने की रस्म है वो पहले अदा कर ली जाए और उसके बाद लगातार रूप से निरंतर रूप से ये कार्यक्रम जारी रखेंगे। तो मैं चाहता हूँ मेरे सीनियर जितने भी साथी एक बार आगे आए और एक बार आओ सर, आप सारे आओ ना, आ जाओ भाई साहब, आ जाओ सभी आ जाओ। हाँ, अरे घेरा बना देंगे, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ राकेश, आ जाओ, आ जाओ, अरे आ जाओ, पूरा घेरा बना देंगे, आ जाओ रामरत्न, आ जाओ चांगल सर, आ जाओ। हाँ हम्म, हम्म।
लगाओ जना ये हैं
नहीं नहीं, अच्छा नहीं लगेंगे।
माचिस ना अमर वटे केलाजी केलाजी माचिस।
अरे मगराज, मगराज बेटा, मगराज
लगो।
आ जाओ।
एक ऊपर परिज्ञान का लोगो लग रहा है, इसका ले
ले लिया, ले लिया, बिल्कुल ले लिया।
एक जब ये जलेंगे ना मोमबत्ती तो ऊपर से ले लेना बेटे, उसका रिफ्लेक्शन बहुत खूबसूरत जाएगा।
शुरू करें, हाथ तो लगाएं सब।
हम्म, आ जाओ, आ जाओ,
Happy long life to you, happy birthday to you, happy birthday to Parigyan and family.
लो।
लाइए सर।
बहुत बहुत शुभकामनाएं सर। हम्म, पंडित जी आओ ना, महाराज आओ। हाँ महाराज सब पहला है।
हो गया अभी बस इतना ही।
बालाजी को मीठा करा दूं मैं भी।
हम्म,
अब सारी फैकल्टीज को खिला दो एक बार।
हम्म,
खा लेंगे वो खा लेंगे, इसके पीछे करके मार दो।
हम्म।
एक बार हो जाए चाचा जी उसके बाद तो पीसेस करवा देना बाबा।
बालाजी को मीठा करा आपसे बहुत बहुत शुभकामनाएं आप सभी को।
हम्म, देखो।
बाबर इधर
सर मेरा वजन लगभग
हम्म,
मतलब हम तो एक ही मुट्ठ में थोड़ा कम थोड़ा ज्यादा होता है।
हाँ।
पुनः एक बार आप सभी का बहुत बहुत साधुवाद, धन्यवाद। सबसे पहले तो मैं आप सभी का इस मंच के माध्यम से आभार प्रकट करता हूं कि आप लोगों ने अपना कीमती समय निकाला और इस समय के साथ साथ आप लोग यहाँ पधार कर आशीर्वाद देना है, शुभकामना देना है, इसके लिए आपका बारंबार एक बार पुनः आभार, आभार, आभार। चूँकि हम तो फिजिकली एक दूसरे सामने रूबरू हो रहे हैं, वही एज ए ऑफलाइन तरीके से आज ये प्रोग्राम लाइव है, तो कुछ शुभचिंतक है वो हमारे ऑनलाइन भी जुड़े हुए हैं, तो ऑनलाइन माध्यम से जुड़े हुए जितने भी जो तमाम हमारे शुभचिंतक हैं उनको भी बहुत बहुत धन्यवाद, साधुवाद। आपकी ये भाई स्नेहांक्षा, आपका ये प्यार, आपका सहयोग परिज्ञान परिवार के प्रति बना रहे। आप लोगों ने जिस भरोसे के साथ परिज्ञान को छः वर्ष आपने देख लिए हैं, और मैं आपको वादा कर, आपसे वादा करता हूँ, आपको भरोसा दिलाता हूँ, हम भी हमारे मेहनत परिश्रम में किसी प्रकार की कोई कमी नहीं रखेंगे। और धीरे धीरे ये छः वर्ष जो आज पूर्ण हुए हैं, जल्दी आप लोगों के शुभ आशीर्वाद से, शुभ कामनाओं से एक दिन इस छः के पीछे जीरो भी लगेंगे। उसके जिस जदोजहद और जिस मेहनत के साथ में आज से छः वर्ष पूरे, छः वर्ष पूर्ण पंद्रह जनवरी दो हज़ार सत्रह को जो बीजारोपण किया था ना, जिस मेहनत के साथ, जिस परिश्रम के साथ, जिस नेक इरादे के साथ किया, आज भी वही इरादा है, वही नेक इरादा। और भाई आपको इस मंच के माध्यम से हम आपको आश्वस्त करते हैं कि इसी नेक इरादे के साथ अंतिम समय तक, अंतिम क्षण तक, जब तक हाथ में कलम रहेगी तब तक उसी नेक तरीके से, उसी भाई ईमानदार तरीके से हम अध्यापन करवाने का भरसक प्रयास करेंगे। और साथ ही साथ हम आपको विश्वास दिलाते हैं कि जिस प्रकार आप लोगों ने भाई शुरुआत में आप कहीं जुड़े हुए थे, भी भाई लंबी समय से यात्रा चली आ रही है, बीच में जो कोरोना काल आया उसमें काफ़ी ज़्यादा उतार भी आया, चढ़ाव भी आया, जो भी देखा, लेकिन आप लोग इस दौर में भी आप लोगों ने परिज्ञान का और इस पूरे परिज्ञान परिवार का साथ नहीं छोड़ा, इसके लिए मैं आपका बारंबार धन्यवाद देता हूँ। तो ऑनलाइन जुड़े हुए सभी जितने साथी हैं उनसे हम अनुमति चाहेंगे। धन्यवाद, साधुवाद।